What's up everyone, this is Kanishk. आज बात करते हैं Samsung Knox के बारे में। अगर आप भी एक Samsung फ़ोन यूज़ कर रहे हैं तो जब आपने अपने फ़ोन को ऑन किया होगा तो वहाँ पे सिक्योर्ड बाय Knox लिखा हुआ आता है मोस्ट ऑफ द फ़ोन्स में। कुछ ऐसे फ़ोन्स हैं, मैं आपको वीडियो के एंड में बताऊंगा कि वो किस हिसाब से बाइफिकेशन किया हुआ है। तो मोस्ट ऑफ द फ़ोन्स में सिक्योर्ड बाय Knox लिखा हुआ आता है। बहुत लोगों को ये लगता है कि ये एक गिमिक है, कोई सिक्योरिटी हमको नहीं मिलती है। बहुत लोगों को ये भी लगता है कि ये सिर्फ एक सिक्योर्ड फोल्डर है जिसमें आप अपने फ़ोटोज़ वीडियोस को स्टोर कर सकते हैं और अपना पैटर्न पिन वगैरह लगा के आप उसको सिक्योर कर सकते हैं। लेकिन मैं आज आपको बताऊंगा इस वीडियो में कि ये इससे बहुत बड़े लेवल की चीज़ है और Samsung बहुत वक्त से इस पर काम कर रही है और आज Samsung सक्सेसफुल हुई है कि आज मैं ये बोल सकता हूँ कि एंड्रॉयड स्मार्टफोन वर्ल्ड का सबसे सिक्योर्ड फ़ोन है Samsung because of the Knox security जो वो लोग प्रोवाइड करते हैं। मैं इस वीडियो में आपको Knox के बारे में बताऊंगा। वीडियो में मैं थोड़े से ऐसे टेक्निकल टर्म्स का यूज़ करूंगा, अगर आपको समझ नहीं आप मुझे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में सॉरी कमेंट में जाके पूछ लीजिए। और जो भी इन्फॉर्मेशन मैं आपको बता रहा हूँ ये Samsung की वेबसाइट, Samsung के फोरम, Samsung के न्यूज़लेटर से लिया हुआ है। बहुत ज़्यादा Samsung हो गया सारा, ये उस कंपनी के इन्फॉर्मेशन को रिसर्च करके मैंने एक साथ इकट्ठा करके मैं आपको बता रहा हूँ। तो मैंने कहीं से सुनी सुनाई बात आपको नहीं बता रहा हूँ। वीडियो स्टार्ट करते हैं, let's do this. So video start करने से पहले मैं आपको बता देता हूँ, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, मुझे कमेंट करके बताइएगा आपको वीडियो कैसी लगी। मैं ऐसी बहुत सारी और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपके लिए लेके आता रहूँगा, इसके लिए ज़रूरी है कि आप सब्सक्राइब करके रख दीजिए चैनल को। सबसे पहले बात करते हैं कि Samsung Knox है क्या। ये एक सिक्योरिटी फ्रेमवर्क है जो आपके फ़ोन में एक extra layer of security add करता है, नॉर्मल पिन पैटर्न्स ये सब के अलावा। अगर नहीं समझ आया तो इसको और ब्रेक डाउन करके मैं आपको बताता हूँ। ये एक ऐसी सिक्योरिटी फीचर है जो Samsung ने ऐड किया अपने फ़ोन में। जो कंपनी क्लेम करती है वो जब फ़ोन्स बना रहे होते हैं, मतलब मैन्युफैक्चरिंग के टाइम ही वो इसको ऐड करते हैं और उसके बाद सॉफ्टवेयर के साथ उसको इंटीग्रेट करते हैं। मतलब Samsung Knox एक हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर को इंटीग्रेट करके बनाया हुआ एक सिक्योरिटी सिस्टम है जो आपके Samsung मोबाइल्स में आता है। ये इतना ज़्यादा सिक्योर इसलिए माना जाता है क्योंकि इसका इंटीग्रेशन हार्डवेयर तक है, सिर्फ सॉफ्टवेयर तक नहीं है। अब आप सोच रहे होंगे कि यार ऐसा तो एक थर्ड पार्टी ऐप इंस्टॉल करके भी मैं अपने व्हाट्सएप पे पैटर्न लगा लेता हूँ और अपने फाइल्स पे पैटर्न लगा लेता हूँ, बहुत सारे फोल्डर्स पे जो मैं नहीं चाहता कि कोई और देख पाए। लेकिन वो एक थर्ड पार्टी ऐप है, आप नहीं जानते कि उस ऐप का डेवलपर आखिर क्या कर रहा है आपके डेटा के साथ। यहाँ पे Samsung एक बहुत ट्रस्टेड ब्रांड है, तो फिर आप बिल्कुल ट्रस्ट कर सकते हैं Samsung को इस मामले में इस हिसाब से। और दूसरी चीज़ कि वो सिर्फ सॉफ्टवेयर तक सीमित रहता है अगर आप कोई थर्ड पार्टी ऐप लाते हैं।
यहाँ पे इसका integration most of the Samsung phones में हार्डवेयर तक रहता है, तो ये इसको बहुत ज़्यादा सिक्योर बनाता है। अब मैं बार बार ये बोल रहा हूँ कि ये सिक्योर है, आपको लग रहा होगा कि इतना बोल रहा है, तो मैं इस पॉइंट को प्रूव करने के लिए आपको कुछ डेटा बता देता हूँ। बहुत सारी वर्ल्ड वाइड बड़ी गवर्नमेंट एजेंसीज हैं, डिफेंस सिस्टम है, जिन्होंने Samsung के मोबाइल्स को और Samsung Knox को अप्रूव किया है अपने फैसिलिटीज़ में यूज़ करने के लिए एज अ सॉफ्टवेयर या फिर एज अ डिवाइस Samsung के मोबाइल्स को अप्रूव किया है। जिसमें से एक एन एस ए है, national security agency United States की, मैंने भी लिख के रखा है, बहुत सारी है तो याद रखना पॉसिबल नहीं था। National security agency United States की इसको अप्रूव किया है। D I S है, डिफेंस इंफॉर्मेशन सिस्टम ने इसको अप्रूव किया है। और डिफेंस इंफॉर्मेशन सिस्टम जो है यूएस का, उसने इनफैक्ट Samsung के कुछ स्पेसिफिक मोबाइल फ़ोन्स के मॉडल को भी अप्रूव किया है कि वो फ़ोन आप उस फैसिलिटीज़ में वहाँ के जो वर्कर्स हैं, जो एम्प्लॉयज़ है, वो उसको यूज़ कर सकते हैं। F I P S, federal information programming standard, ये एक यूएस का स्टैंडर्ड है, उन्होंने भी इसको अप्रूव किया है। सी ई एस जी यानी communication and electronic security group, ये यूनाइटेड किंगडम की ग्रुप है, इन्होंने भी Samsung Knox को अप्रूव किया है। और ऐसी बहुत सारी जर्मनी की है, फ्रांस की हैं, आई थिंक जर्मनी और फ्रांस का ट्रैफिक इंफॉर्मेशन सिस्टम भी इसको अप्रूव कर दिया है सिक्योरिटी के लिए। तो आप समझ पा रहे होंगे, ये सब मैं इसलिए बता रहा हूँ कि वर्ल्ड वाइड बहुत सारी बड़ी बड़ी एजेंसीज हैं, हटाओ इसको, बहुत सारी ऐसी एजेंसीज हैं जो इसको अप्रूव कर चुकी हैं ऑलरेडी, और ये बात प्रूवन है कि ये बहुत ज़्यादा सिक्योर्ड है, इसको हैक करना बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट है। अब बात करते हैं कि बैकएंड में एक्चुअली क्या प्रोसेस होता है आपके फ़ोन के कि Knox आपके फ़ोन को इतना सिक्योर बना पाता है। सबसे पहला है सिक्योर, वैसे तो बहुत सारे लिस्ट ऑफ फीचर्स है जिसकी मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप उस लिंक पे क्लिक करके Samsung की वेबसाइट की लिंक है, आप पूरा चेक कर सकते हैं कि वो क्या-क्या टास्क परफॉर्म करता है। अगर आप टेक्निकली बहुत ज़्यादा साउंड है तो, नहीं हो तो मैं उसको बहुत सिंपल टर्म्स में आपको भी एक्सप्लेन कर देता हूँ। सबसे पहला सिक्योर बूट है। सिक्योर बूट का मतलब है कि जैसे ही आप अपने फ़ोन को ऑन करते हैं उस पर्टिकुलर सेकेंड से Samsung Knox अपना काम करना शुरू कर देता है। अब आप सोच रहे होंगे फ़ोन ऑन होता है उस समय क्या होता है। जब आप फ़ोन को ऑन करते हैं तो आपका ऑपरेटिंग सिस्टम कुछ फाइल्स को लोड करता है जिसमें थोड़ा सा टाइम लगता है 6-8 सेकंड का, और तब आपको फाइनली अपना फ़ोन ऑन होके दिखता है। उस समय Samsung Knox बहुत सारे टास्क को परफॉर्म कर रहा होता है बैकएंड में, बहुत सारा कैलकुलेशन कर रहा होता है। वो आपके जो ऑन हो रहा है उस समय छोटे-छोटे माइक्रो फाइल्स और एलिमेंट्स को मैच करता है आप, आपके ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ, और उसके पास जो डेटा है उसके साथ, हार्डवेयर में जो डेटा सेव किया गया है उसके साथ। अगर वो डेटा मैच नहीं होता है, इसका मतलब है कि आपके फ़ोन में कोई और सॉफ्टवेयर डाला गया, किसी और तरीके का फर्मवेयर डाला गया, तो फिर Samsung Knox उसको डिटेक्ट कर लेता है। तो जिस सेकंड आपका फ़ोन ऑन हुआ उसी समय से ये प्रोसेस करना शुरू कर देता है सारे इन्फॉर्मेशन को, और अगर किसी आपने कस्टम रोम वगैरह इंस्टॉल किया है तो वो उसी समय उसको डिटेक्ट कर लेगा कि ये ओरिजिनल सॉफ्टवेयर नहीं है जो फ़ोन में डाला हुआ था, ये किसी ने उसमें एक अलग सॉफ्टवेयर डाला है। जो नेक्स्ट सबसे प्रोमिनेंट फीचर है वो है रियल टाइम कर्नल प्रोटेक्शन का। अब इसको इसी के अराउंड सबसे ज़्यादा फोकस किया है Samsung ने Knox पे, रियल टाइम कर्नल प्रोटेक्शन पे। आपको बता देता हूँ कर्नल क्या होता है। ये आर्मी वाले कर्नल नहीं है, वो लोग ऑलरेडी बहुत ब्रेव होते हैं, उनको किसी के प्रोटेक्शन की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे कर्नल का मतलब है आप, आपके ऑपरेटिंग सिस्टम का ब्रेन, आपके ओएस का सबसे मेन कंपोनेंट होता है कर्नल। अगर कोई भी वायरस आपके ऑपरेटिंग सिस्टम में घुस के, आपके फ़ोन में घुस के और कर्नल तक पहुंच जाता है तो आपके पूरा फ़ोन हैक होने के बहुत ज़्यादा चांसेस और बहुत ईजी हो जाता है। तो इसके लिए जो भी बड़े बड़े वायरसेस हैं वो सबसे पहले कर्नल पे अटैक करने की कोशिश करते हैं। Samsung Knox हर सेकेंड एक गार्ड की तरह आपके कर्नल को प्रोटेक्ट करता है। वो मेक श्योर करता है कि कोई भी ऐप बैकग्राउंड में आपके कर्नल तक वायरस नहीं पहुंचा सके। ये ये भी ध्यान रखता है कि कोई भी ऐप्स को बहुत लिमिटेड परमिशन ग्रांट करे। अगर कोई ऐप है जो आपने फ़ोटो खींचने के लिए लिया है तो वो कॉल्स का परमिशन नहीं ले, लोकेशन का परमिशन नहीं ले। ये आप भी ध्यान रखिए और साथ साथ Samsung Knox तो बैकग्राउंड में ध्यान रखता ही है कि अगर किसी ऐप आपने इंस्टॉल किया और उसको आपने कैमरा का परमिशन दिया है तो वो बैकग्राउंड में और सारे परमिशंस तो नहीं ले रहा है, ओवरराइट करने के परमिशंस तो नहीं लग रहा, ले रहा है आपके सॉफ्टवेयर को। इस पे, इस, इन सब चीज़ों पे वो ध्यान देता है और बहुत इंपॉर्टेंट फीचर है, बहुत अच्छा फीचर है ये। ये चीज़ हर सेकेंड आपके फ़ोन में हो रही है कि आपके फ़ोन के मेन कंपोनेंट को Samsung Knox प्रोटेक्ट कर रहा है, पर आपको वो दिखता नहीं है अपने स्क्रीन पे। नेक्स्ट सबसे कमाल का जो फीचर है वो है ई फ्यूज़ का। अब ई फ्यूज़ एक इलेक्ट्रॉनिक बटन की तरह है, ये बूट लोडर और कर्नल से कनेक्टेड है। जब आप अपने फ़ोन को ऑन करते हैं, अगर Knox ये डिटेक्ट करेगा कि कोई दूसरा सॉफ्टवेयर फ़ोन में डाला गया है, किसी तरीके की जो जैसा आपका फ़ोन बन के आया था, जिस तरीके के सॉफ्टवेयर, बूट लोडर, थोड़े टेक्निकल टर्म्स में यूज़ कर रहा हूँ, जिस तरीके का पूरा सॉफ्टवेयर उसमें डाला था Samsung ने, अगर उस सॉफ्टवेयर के साथ कोई भी छेड़छाड़ की गई होगी तो मैंने आपको स्टार्ट में बताया कि Samsung उसको, Knox उसको फ़ोन ऑन होने के समय ही डिटेक्ट कर लेगा। अब आप ये बात समझिए, अगर वो उसको डिटेक्ट कर लेता है उसी समय, तो ये ई फ्यूज़ जो मैं आपको बता रहा हूँ, ये ई फ्यूज़ को वो ऑन कर देगा। ये ऑन होने की ये एक तरीके का बटन है। ये बटन ऑन होने के बाद क्या हो जाता है कि ये पूरा Samsung Knox जो है वो आपके फ़ोन से ऑफ हो जाएगा। आपका फ़ोन ये चीज़ डिटेक्ट कर लेगा वो कि आपके फ़ोन में किसी तरीके की छेड़छाड़ की गई है और अब ये सिक्योर्ड नहीं है। तो फिर आपका जो भी डेटा है जो Samsung Knox के अंदर सेव है, जैसे कि Samsung Pay, Samsung Health, Samsung Pay में जब आप कोई भी कार्ड इंफॉर्मेशन सेव करते हैं, या फिर Samsung secured फोल्डर में आप कोई भी फ़ोटोज़, वीडियोज़, ऐप सेव करते हैं, वो सारा डेटा नॉक्स इरेज कर देगा उसी समय। इसका मतलब है कि कोई भी पर्सनल इन्फॉर्मेशन आपकी फ़ोन ऑन होने के बाद अगर किसी ने छेड़छाड़ किया है तो उस इंसान को या उस सॉफ्टवेयर को नहीं मिल पाएगी और उसी समय उसको पूरा डिस्ट्रॉय कर देगा और Samsung Knox उस फ़ोन से डिसेबल कर दिया जाएगा सर्वर के थ्रू। ये सब इस तरीके से कंट्रोल हो रहा है। और यूएस में इसको इसलिए भी यूज़ करती है कंपनी कि अगर आपने कोई एक्स्ट्रा कोई कस्टम रोम डाला, कोई ऐसा सॉफ्टवेयर डाला जो सपोर्ट नहीं करता है, तो फिर आपकी वारंटी भी वॉइड कर दी जाती है। तो ये ई भी बहुत ही कमाल का है। ये इस बात का एग्जाम्पल है कि हार्डवेयर इंटीग्रेशन कितना स्ट्रॉन्ग है Samsung Knox का। नेक्स्ट बात करते हैं सिक्योर फोल्डर की। ये फोर्थ एडवांटेज है Samsung Knox का और ये बहुत सारे लोग ऑलरेडी यूज़ कर रहे हैं। जैसा कि नाम से समझ आ रहा है, आप सिक्योर फोल्डर के अंदर अपने फोटोज़ और वीडियोज़ को सेव करके रख सकते हैं कि एक्स्ट्रा लेयर ऑफ सिक्योरिटी वो ऐड करता है। इसके साथ साथ जो सबसे कमाल की चीज़ है सिक्योर फोल्डर की, आप उसमें अपने एप्लीकेशंस को भी यूज़ कर सकते हैं और वहाँ पे भी आपको एक एक्स्ट्रा लेयर ऑफ सिक्योरिटी मिलती है। कैसे वो मैं आपको बता देता हूँ तुरंत। मान लीजिएगा आप अपना नॉर्मल सोशल मीडिया अकाउंट है जो आप बिना सिक्योर फोल्डर के नॉर्मल अपने फ़ोन में यूज़ कर रहे हैं, जब आप कोई फ़ोटो वीडियो वगैरह अपलोड करते हैं तो वो जब सोशल मीडिया कंपनी के सर्वर तक जाता है तो बीच में हैक होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। वही अगर आप सिक्योर्ड फोल्डर के अंदर अपना फेसबुक या Instagram कोई भी अकाउंट लॉगिन करके यूज़ करें, आपने कोई भी डेटा शेयर किया अपने फ़ोन से उस कंपनी के सर्वर पे अपने प्रोफाइल पे, तो फिर वो एक सिक्योर्ड वीपीएन फनल के थ्रू उस सर्वर तक पहुंचता है, जिस बीच में उसको हैक कर पाना बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाता है। तो ये एक बहुत अच्छा एडवांटेज है सिक्योर फोल्डर का, जिसको आप डे टू डे लाइफ में यूज़ कर सकते हैं। तो शायद हो सकता है कि थोड़े टेक्निकल टर्म्स मैंने यूज़ किए वो आपको नहीं समझ आए हो, आप बिल्कुल आराम से मुझे कमेंट में जाके पूछ सकते हैं, Instagram पे डीएम करके पूछ सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। सो, अब सबसे आखिरी सवाल आता है, मैंने इतनी सारी अच्छी बातें बता दी, आपको पूरा एक्सप्लेन कर दिया, आप कुछ लोग एकदम पंप्ड अब जा रहा हूँ Samsung का मोबाइल खरीदने, अभी जा रहा हूँ मैं Samsung का मोबाइल खरीद के लेके आऊँगा, कोई भी दूसरा मोबाइल मुझे नहीं चला। ऐसा नहीं है, Samsung फ़ोन या फिर Knox को भी हैक किया जा सकता है। ऐसा नहीं है कि ये अनहैकेबल है या इम्पॉसिबल है इसको हैक करना। इनफैक्ट कोई भी चीज़ जिसका ऑनलाइन प्रेजेंस है उसको हैक किया जा सकता है, लेकिन एक चीज़ है कि ये बहुत बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट है। तो अगर आपको एंड्रॉयड फ़ोन लेना है, आप सिक्योरिटी को लेके बहुत ज़्यादा स्पेक्टिकल रहते हैं, आप एक बिजनेस यूज़ के लिए लेना चाहते हैं जहाँ पे आप नहीं चाहते कि आपका कोई भी डेटा किसी भी रूप में हैक हो, शेयर किया जा सके, तो फिर मुझे लगता है कि Knox के साथ वाला फ़ोन लेना अच्छा है। वीडियो ख़त्म करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ, Samsung के सारे मोबाइल में Knox नहीं आता है। एम सीरीज़ में जो Knox आता है वो सिर्फ सॉफ्टवेयर तक सीमित है। मैंने जो भी फीचर्स बताए वो हार्डवेयर इंटीग्रेटेड हैं। हार्डवेयर इंटीग्रेटेड कोई भी फीचर आपको एम सीरीज़ में नहीं मिलेगा। ए सीरीज़, एस सीरीज़ और नोट सीरीज़, ये तीन ऐसे Samsung के फ़ोन सीरीज़ हैं जिसमें आपको Samsung Knox, Samsung Knox का हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर दोनों का इंटीग्रेशन मिलता है। इसीलिए ये थोड़े से एक्सपेंसिव भी आते हैं। आप जानते हैं कि जब आप एक लेवल आगे जाइएगा किसी भी चीज़ को सिक्योर करने के लिए तो थोड़ा सा आपको प्राइस उसका पे करना पड़ेगा।
तो ये था Samsung Knox के बारे में। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, थोड़ा सा भी इन्फॉर्मेशन आपको लगता है आपको काम का मिला हो, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं ऐसे ही और वीडियोज़ आपके लिए लाता रहूँगा। तब तक के लिए टेक केयर।